ढूंढ लिया। ये क्या बवाल है?
तो गाइज, अगर आप लोगों को हॉलीवुड की मूवीज़ यूट्यूब पर देखना पसंद है तो आप लोगों ने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने जितने भी मूवीज़ को कवर किया है उनमें से आप कुछ मूवीज़ को सीधे यूट्यूब पर देख सकते हो। लेकिन उससे पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे भी आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो करते हैं वीडियो को बिना किसी देर के स्टार्ट। नंबर वन सैंक्टम। ये मूवी साल दो हज़ार ग्यारह में रिलीज हो चुकी एक्शन हॉरर मूवी है। इस मूवी की I M D B rating five point nine की है। इस मूवी में कहानी देखने को मिलती है दो फ्रेंड्स की, जो कि जंगल के बीच बहुत ही लंबी सुरंग को एक्सप्लोर कर रहे होते हैं और ये सुरंग पूरी तरह से पानी से भरी हुई होती है। और ये दोनों फ्रेंड्स अपने काम में इतना ज़्यादा खो जाते हैं कि ये दोनों सुरंग के बहुत ही अंदर चले जाते हैं। लेकिन अब इन दोनों के लिए बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि ये दोनों बाहर जाने का रास्ता भूल जाते हैं और इनके पास ज़्यादा ऑक्सीजन सिलेंडर भी नहीं होते हैं। तो ये दोनों इस सुरंग से किस तरह से बाहर निकलते हैं, ये सब जानने के लिए तो आपको ये मूवी एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए और आप लोग इस मूवी को हिंदी में यूट्यूब पर देख सकते हो। Number two the family plan. ये मूवी साल दो हज़ार तेईस में रिलीज हो चुकी action adventure science fiction movie है। इस मूवी की I M D B rating six point three की है। इस मूवी में कहानी देखने को मिलती है एक बहुत ही खतरनाक असेसन की, जिसको एक दिन एक लड़की से प्यार हो जाता है और ये बंदा अपने सारे बुरे काम छोड़कर उस लड़की के साथ शादी कर लेता है और एक नॉर्मल लाइफ जीने लगता है। लेकिन मूवी में ट्विस्ट तो तब आता है जब उस असेसन के पुराने दुश्मन उस पर हमला कर देते हैं और उसकी फैमिली को टपकाने की कोशिश करते हैं। तो वो असेसन अपने फैमिली को किस तरह से बचाएगा, ये सब जानने के लिए तो आपको ये मूवी एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। अगर आप लोगों को एक्शन एडवेंचर मूवी देखना पसंद है तो आप लोग इस मूवी को हिंदी में ट्राई कर सकते हो। Number three night of the haunted. ये मूवी साल दो हज़ार तेईस में रिलीज हो चुकी हॉरर मिस्ट्री मूवी है। इस मूवी की I M D B rating five point three की है। इस मूवी में कहानी देखने को मिलती है एलिस नाम की एक लड़की की, जो कि रात के समय अपने घर जा रही होती है, लेकिन इसके कार का पेट्रोल खत्म हो जाता है, जिसको भरने के लिए एलिस एक वीरान पेट्रोल पंप पर रुकती है। लेकिन मूवी में ट्विस्ट तो तब आता है जब एक साइको किलर एलिस को टपकाने की कोशिश करता है। तो एलिस किस तरह से उस साइको किलर से बचेगी और ये साइको किलर कौन है जो उस एलिस को टपका रहा है, ये सब जानने के लिए तो आपको ये मूवी एक बार जरूर ट्राई करनी चाहिए। अगर आप लोगों को हॉरर मिस्ट्री मूवी देखना पसंद है तो आप लोग इस मूवी को हिंदी में ट्राई कर सकते हो। Number four cowboys and alien. ये मूवी साल दो हज़ार ग्यारह में रिलीज हो चुकी एक्शन साइंस फिक्शन मूवी है। इस मूवी की I M D B rating six की है। इस मूवी में कहानी देखने को मिलती है जेक नाम के बंदे की, जिसके हाथ में बहुत ही खतरनाक वेपन को लगा दिया जाता है और कुछ लोग इसको मारने की कोशिश करते हैं। लेकिन मूवी में ट्विस्ट तो तब आता है जब धरती पर बहुत ही खतरनाक एलियन हमला कर देते हैं और जहां तहां पर हमला करने लगते हैं। तो जेक उन एलियन को किस तरह से रोकेगा और जेक के हाथ पर वो वेपन किसने लगाया है, ये सब जानने के लिए तो आपको यह मूवी एक बार जरूर ट्राई करनी चाहिए। अगर आप लोगों को एक्शन साइंस फिक्शन मूवी देखना पसंद है तो आप लोग इस मूवी को हिंदी में ट्राई कर सकते हो। Number five troll. ये मूवी साल दो हज़ार बाईस में रिलीज हो चुकी एक्शन एडवेंचर मूवी है। इस मूवी की I M D B rating five point eight की है। इस मूवी में कहानी देखने को मिलती है नॉर्वे देश की, जहां के लोगों को लगता है कि मोस्टर अभी भी होते हैं, लेकिन आज तक किसी ने भी मोस्टर को नहीं देखा है। लेकिन मूवी में ट्विस्ट तो तब आता है जब वहां पर एक पहाड़ को काटकर उसमें सुरंग बना रही जाती है और इसी बीच एक मोस्टर जिंदा हो जाता है उस सुरंग में। तो अब आगे इस मूवी में क्या कुछ होता है ये सब जानने के लिए तो आपको ये मूवी एक बार जरूर ट्राई करनी चाहिए। अगर आप लोगों को मोस्टर एक्शन फैंटेसी मूवी देखना पसंद है तो आप लोग इस मूवी को हिंदी में ट्राई कर सकते हो।